नमस्ते मैं डॉक्टर पूजन कामत मानीपाल से सो आज हम एक बहुत ही अच्छे विश्याई पे बात करने वाले हैं सब माता-पिता के मन में यह डाउट होता है कि अपने बच्चे के दाथ कब आने शुरू हो जाते हैं सो क्या आपको पता है कि जनम के समय ही सभी दूद के दाथ आपके बच्चे के जबडे में लगबग बन चुके होते हैं हमें बाहर से बस दिखते नहीं हैं पर मसूडों में वो दाथ अल्डरी तयार हो रहे हैं बच्चे का पहला दाथ लगबग 6-7 महने के उमर में आ जाता है और यह जादा तर नीचे के आगे के दाथ होते हैं सो अगर ब्रशिंग अभी तक शुरू नहीं किया है पहला दाथ उपते ही प्लीज ब्रशिंग शुरू कर दीजे उसके लिए आपको एक उंगली वाले ब्रश की जरूरत पड़ेगी तूथ पेस की आवशक्ता नहीं है ताकि पेरेंस को कि मेरा बच्चा तूथ पेस निगल लेता है वो टेंशिन नहीं लेना है आपको बस ब्रशिंग पे कॉंसेंट्रेट करना है बच्चा एक साल का हो गया है और अभी भी अगर उसकी दाथ नहीं निकले है तो प्लीज चिंता ना करें पर बच्चों के डेंटिस्ट के पास जाने का एक अच्छा समय है और वही आपको गाइड करेंगे कि कोई सप्लिमेंट्स विटमिन डी किसी की जरूरत होगी तो वो आपको उसके बारे में जानकारी देंगे बच्चे के जनम के समय ही किसी किसी बच्चों के मुँ में अल्रेडी दाथ रहते है तो अगर जनम के समय ही दाथ है तो उसे हम लोग नेटिल तीत बोलते है और अगर जनम के 30 डेस के अंदर दाथ अगर आए तो उसे हम लोग नियो नेटिल तीत करके बोलते है तो वो और नियोनेटल तीद के वज़े से आपको अगर कोई मुश्किल हो रही है फीडिंग में या दात खिल रहे है या बच्चे के जबान के नीचे के तरफ कुछ भी आपको जखम दिख रही है तो प्लीज डेंटिस्ट के पास जाईए और इसके बारे में जानकारी मिलाईए और इसका ट्रीट्मेंट वो आपको आपके पीडियाट्रिशन के साथ दे सकते हैं टीदिंग बेसिकली एक ऐसा फेज है जहां बच्चे की दात निकलने के समय की परेशानिया और सो हम सब पीडियाट्रिक डेंटिस्ट के क्लिनिक में ये बहुत कॉमें डाउट लेके पैरेंस आते हैं पर ये कोई बीमारी नहीं है तो वो डर आपको आपके मन से निकालना है आपको बस ध्यान लेना है कि आपके बच्चे के आसपास की सब चीजे बहुत साफसुत्री रहे आपको देखना है कि आपका बच्चा उसके मूँ में क्या चीजे डाल रहा है और वो चीजे बहुत clean रहनी चाहिए so बहुत ज़्यादा तर parents की feeding के समय मेरे बच्चे को lose motions हो रहा है diarrhea हो रहा है तो यह connection is not a default connection यह connection होता है because of the lack of hygiene तो इसके बावजूद आपको मेरे बच्चे को मुझे feeding rings देने है या कौन सा soothing gel लगाना है इसके बारे में अगर जानकारी चाहिए होगी तो please आपके pediatric dentist को contact की अभी आपका पहला पका दाता है approximately 6 साल की उमर में और इस time में almost 4-6 दात रहते है you know नए दात बच्चे के मुँ में आ जाते है main is आपके जो पीछे के पके दात है जो molars जिसको हम बोलते है दाड जो बोलते है और वो आ जाते है और वो किसी भी दूद के दात को नहीं जाड के उठते तो वो किसी-किसी parents को नहीं समझ में आता है कि ये भी मेरे बच्चे के नए दात है तो उसके उपर आपको थुड़ा focus करना है तो उस हिसाब से दातों के स्वस्त भविश्य के लिए ये जो है वो बहुत ही जरूरी टाइम होता है तो आपको कुछ चार चीजों की आपको बेसिकली ध्यान रखना है आपको सभी बीस दूद के दात तीन साल के उमर तक आ जाने चाहिए बच्चों के मूँ में हर छे मैंने आपको बच्चों को डेंटिस के पास दिखाने के लिए जाना है तो आपको मेंटेनन्स पे बेसिकली फोकस करना है नौ से 31 मैने में दातों के संक्रमन की पहली संभावना होती है वैसे ही 6 से 12 साल की उम्र में दातों के संक्रमन की दूसरी संभावना होती है तो यह जो टाइम होता है इसमें आपको प्रेवेंटिव ट्रीटमेंट पे जादा कॉंसेंट्रेट करना है ताकि आपके बच्चों को प्रॉब्लम्स ना हो थांक यू सो मच धन्यवाद प्रॉब्लम्स ना हो